हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। तो चलिए जो बच्चे अब इस बार इलेवेंथ में थे वो ट्वेल्थ में आ गए होंगे, और जो बच्चे ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दे रहे थे वो बीएससी करेंगे या कॉम्पिटिटिव की तैयारी करेंगे। सबसे पहले तो मैं बात आपको ये बता दूँ कि जो बच्चे स्पेशली हमारे बच्चे टेंथ पास आउट कर रहे हैं और इलेवेंथ की तरफ को मूव कर रहे हैं, उनका सपना यदि IIT और NEET को लेकर है तो IIT और NEET के लिए मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ। पहले ही आपका कॉन्सेप्ट ये है कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो आपकी एनसीईआरटी है, जो बच्चे हमारे NEET और IIT वाले बच्चे हैं, वो अपनी एनसीईआरटी को इतनी मजबूत कर लें बेटा, क्योंकि एनसीईआरटी जो है बेटा वो आपके लिए समझ लीजिएगा रामबाण है, बिल्कुल रामबाण इलाज है, कोई शॉर्ट शॉर्टकट नहीं है। जहाँ भी coaching में जाएंगे आप एनसीईआरटी काट काट के नोट्स बना रखे हैं, आपको दे देंगे, आपको रटवा दिया जाएगा, पढ़वा दिया जाएगा, और उसके बाद सिलेक्शन हो या ना हो उनकी कोई गारंटी नहीं है। सबसे बेस्ट क्या है, आपको करना क्या है, इलेवंथ क्लास में जो बच्चा आ रहा है टेंथ के बाद, उनका सपना यह है कि मुझे NEET या IIT में जाना है, तो बेटा अपनी एक काम कीजिएगा, सभी बच्चे जो NEET IIT वाले बच्चे हैं वो अपनी एनसीईआरटी को बेटा पॉइंट टू पॉइंट पढ़ना है। कैसे पढ़ना है, पढ़ने का मैं आपको तरीका बता देता हूँ। जो बच्चे हमारे NEET IIT वाले बच्चे हैं जो टेंथ पास आउट कर रहे हैं और NEET की तरफ को मूव कर रहे हैं या IIT की तरफ को मूव कर रहे हैं, उनके लिए मैं कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर कर रहा हूँ, बिल्कुल क्लियर बता रहा हूँ करना कैसे है आपको। सबसे बेस्ट ये है एनसीईआरटी खरीदो आप दोनों, फर्स्ट और सेकंड पार्ट। जैसे भी आप इलेवंथ की तरफ को आ रहे हैं, इलेवंथ की आप दोनों बुक खरीदिएगा, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट, फिजिक्स का भी केमिस्ट्री का भी, ओके। और मैं जो IIT वाले बच्चे हैं उसके मैथ के कॉन्सेप्ट अलग बता दूंगा बाद में, और जो बायोलॉजी वाले हैं बायोलॉजी का अलग बता दूंगा। सबसे पहले मैं बात करता हूँ फिजिक्स और केमिस्ट्री की, स्पेशली मैं बात करूँगा केमिस्ट्री की बात। तो आपको करना क्या, सबसे पहले आपने दोनों एनसीईआरटी खरीद ली, केमिस्ट्री की फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट। आपने फर्स्ट पार्ट को स्टार्ट किया चैप्टर नंबर वन से। और एक बात और है, कोशिश ये कीजिएगा आप लोग मेरे बच्चों, एनसीईआरटी जो न्यू वाली आ रही है आप इसको ना लें, एनसीईआरटी जो ओल्ड वाली थी ना उसको लें आप। और टॉपिक देख लें कौन कौन से टॉपिक आपके आ रहे हैं, कौन कौन से टॉपिक आपके नहीं आ रहे हैं, रिड्यूस टॉपिक कौन से हैं आपके और आने वाले टॉपिक कौन कौन से हैं जो IIT को लेकर हम बात कर रहे हैं। अब ये ना सोचें कि इलेवंथ क्लास में आप लोगों ने एडमिशन ले लिया, अब ए में आपका IIT में जाना, ए में आपका NEET क्वालिफाई करना, और लग रहे हैं आप इलेवंथ के पास पास के चक्कर में। ऐसा ना करें आप लोग, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे। आपको करना क्या है, एनसीईआरटी खरीदें। यदि आपको लग रहा है कि आप कवर नहीं कर पाएंगे, ज़्यादा थोड़ा सा लग रहा है कि बर्डन बन सकता है, तो पहले एक काम कर लें आप, पहले एक एनसीईआरटी जो अब आ रही है रिसेंटली, जो शॉर्टकट होकर आ रही है, अब तो एनसीईआरटी में कुछ भी नहीं बचा, सब कुछ खत्म हो चुका है। अब तो एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट ऐसा है, पाँच पाँच चार चार पाँच पाँच चैप्टर दे रखे हैं अब तो इन्होंने, सब कुछ काट रखा, तीन तीन चैप्टर डाल रखे हैं एनसीईआरटी में यदि हम बात करें। ओके, इलेवंथ क्लास की एनसीईआरटी सबसे पहले फर्स्ट चैप्टर से आप लोगों को स्टार्ट करना है। और कैसे करना है, हाईलाइटर लेके बैठे हैं आप लोग। ओके, ऐसा ना कि मतलब ऐसे ही बैठे के नहीं दो चार मिनट के लिए, ऐसा कुछ नहीं करना, ना पढ़ना बस क्यों भाई बिल्कुल छोड़ दीजिएगा। मैं स्पेशली ये कहना चाहूँगा कि यदि जो बच्चे IIT NEET वाले इस वीडियो को स्पेशली देखें, ओके, और इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चे, और ट्वेल्थ के बाद आप लोगों को करना क्या है वो भी आप लोगों को बता दिया जाएगा अभी। सबसे पहले मैं बात करूँगा NEET IIT वाले बच्चों के लिए। एनसीईआरटी आपने खरीद ली, सबसे पहले एनसीईआरटी के बाद आप लोगों ने एक हाईलाइटर ले लें आप, एक या दो डिफरेंट कलर के। उसके बाद एक कच्ची पेंसिल ले लें, यानी कि एक पेन, यानी कि दो पेन ले लो, ब्लू और ब्लैक पेन ले लिया। ओके, सीटिंग लगानी है आप लोगों को, यदि औकात के अंदर होना भाई, सीटिंग लगाना तो लगाना, बैठना यदि आपको लग रहा है कि करना ही है तब बैठना इस चीज़ को लेकर। फिर उसके बाद क्या करेंगे, आप एक नोटबुक लेंगे, लेकर उसको साइड में रख लीजिएगा। ओके, उसके बाद आपको करना क्या है, एनसीईआरटी को कैसे पढ़ना, एनसीईआरटी को पढ़ना है लाइन बाय लाइन पढ़ना है आपको। सबसे पहले पूरी एनसीईआरटी को, यानी कि आपने क्या काम है, कच्चे पेंसिल लिया, लाइन बाय लाइन इसको अंडरलाइन करते आ गए, एक एक पॉइंट को आपको पढ़ना है। अब आप कहेंगे सर हम एनसीईआरटी ऐसे कैसे पढ़ेंगे, भाई ऐसे ही पढ़ना है बस आपको, कोई शॉर्टकट नहीं है, बिल्कुल क्लियर बता रहा हूँ मैं। ओके, और उसके बाद करें क्या, जैसे भी आपका चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो रहा है, some basic concept of chemistry आपका कंप्लीट हो गया है, उसके फिर आप एक्सरसाइज क्वेश्चन पर आ जाइएगा, इंटेक्स क्वेश्चन पर आ जाइएगा। एक्सरसाइज क्वेश्चन सारी वीडियोज आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, हम डालते रहते हैं वीडियो, कोई और टीचर पढ़ा रहा होगा आपके कॉन्टैक्ट में, आपकी गली मोहल्ले में, आपके सिटी में कहीं पर भी कोई टीचर पढ़ा रहा होगा तो उनसे कहते हैं कि सर हमारी एनसीईआरटी करा दीजिएगा। एनसीईआरटी में भी स्पेशली इलेवंथ क्लास के बच्चों के लिए कह रहा हूँ, स्पेशली सर आप हमारी एक्सरसाइज और इंटेक्स कराएं आप। क्लियर है? थ्योरी आप घर पे कर रहे हो, थ्योरी में प्रॉब्लम, थ्योरी भी सर से पूछ लीजिएगा उनसे। अगर कोई और भी डाउट है तो मैं आज ये कह रहा हूँ कि यूट्यूब पर सारा कंटेंट पड़ा हुआ है, पढ़ने वाला बच्चा सॉल्यूशन ढूंढता, ना पढ़ने वाला बहाने ढूंढता है। आप क्या ढूंढते हैं वो आप जाने, कामयाब होना नहीं होना है वो आप पे डिपेंडेबल डिपेंडेबल है। समझ में आ गया नहीं आ गया? ओके, उसके बाद क्या करना है, सपोज that आपका जो है आपका एक चैप्टर कंप्लीट हो गया, some basic concept of chemistry complete हुआ, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके एमसीक्यू लगाने हैं। फिर उसके एमसीक्यू पीवाईक्यू में कितने आ गए, प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं आपके, और जैसे भी आप उस चैप्टर के पीवाईक्यू करेंगे, यानी कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है उन्हें करेंगे, NEET का क्वेश्चन करेंगे, IIT क्वेश्चन करेंगे, तो आपको ये पता पड़ जाएगा कमजोरी कहाँ हो रही है। समझ में आ गया नहीं? और एक बात तो ध्यान रखना, एक चैप्टर को पहले आप क्लियर करें, उसके बाद आप दूसरा चैप्टर को पकड़ें। ऐसा नहीं है कि आपने एक चैप्टर की एक्सरसाइज यानी कि एक्सरसाइज छोड़ दी, थ्योरी यानी कि तुमने इंटैक्ट छोड़ दिया, थ्योरी कर ली, उसके बाद सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर दिया, ऐसा नहीं करना है आपको। पहले फर्स्ट चैप्टर अपना कंप्लीट कर लें, कंप्लीट करने के बाद फिर उसमें से क्वेश्चन लगाएं आप, पीवाईक्यू क्वेश्चन करें, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है उन्हें करें आप, IIT क्वेश्चन, NEET के क्वेश्चन, एक चैप्टर के। और उसके बाद आपको थोड़ा सा आइडिया ये और हो जाएगा क्वेश्चन किस कॉन्सेप्ट पे आता है और कैसे क्वेश्चन बनता है। समझ में आएगा नहीं आएगा? ये आपको देखना है कि क्वेश्चन बनता कैसे है, पहचानना है ये आपको।
ठीक, और उसके बाद फिर अपना चैप्टर नंबर सेकंड स्टार्ट करें, फिर थर्ड करें, इस तरह से यानी कि पॉइंट टू पॉइंट आप लोग अपनी पूरा सिलेबस को कंप्लीट कर लीजिएगा। कोशिश करें इलेवंथ का सिलेबस आप इलेवंथ में ही कंप्लीट कर लीजिएगा। प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे, जो बच्चे हमारे IIT वाले हैं, NEET वाले बच्चे, रिक्वेस्ट है इनसे मेरी, इलेवंथ का सिलेबस आप इलेवंथ में कंप्लीट कर लीजिएगा और ट्वेल्थ का सिलेबस आपको ट्वेल्थ में कंप्लीट करना आ जाके। ऐसा नहीं है कि इलेवंथ की आपने एक बुक कंप्लीट कर ली, दूसरी बुक छोड़ दी, या दूसरी में से एक फर्स्ट में से भी आपने थ्योरी पढ़ ली, एक्सरसाइज छोड़ दी। समझ में? जो बच्चे IIT वाले बच्चे हैं, NEET वाले बच्चे हैं, उनका सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट है भाई, मैं पहले बता रहा हूँ, कोई शॉर्टकट नहीं है। <clears throat> कहीं भी coaching में चले जाइएगा, वरना अदरवाइज वहाँ जाने के बाद अपना टाइम फोड़ना है आपको। स्टडी तो आपको सेल्फ में ही करना पड़ेगी। समझ में आ गया? coaching वाले और टीचर्स जो हम सब आपका एक जरिया हैं, हम कोई आपका एग्जाम देने नहीं जाएंगे, हम जरिया हैं, सिर्फ आपको रास्ता बता देंगे, कॉन्सेप्ट बता देंगे, तरीका बता देंगे, पढ़ना आपको ही पड़ेगा। रात एक रात जो काली करनी है वो आपको ही करनी है भाई। देखो एक कॉन्सेप्ट सीधा सा है कि यदि आप मेहनत करोगे तो भाई सिलेक्शन होगा, अदरवाइज देखिए नेशनल लेवल का पेपर है भाई, आसानी से हलवा नहीं है कि कोई भी कर सकेगा। बादलों की तरह उड़ना है तो पागलों की तरह मेहनत करनी है भाई आपको, समझ में आई नहीं? और बाकी हम आपके साथ खड़े हुए हैं हेल्प के लिए आपकी। क्लियर है? ये कॉन्सेप्ट था हमारा, जो बच्चे इलेवन ट्वेल्थ के बाद आए, यानी कि इलेवन ट्वेल्थ के साथ साथ आप IIT NEET की तैयारी करना चाहते हैं, सिर्फ उसके लिए था। उसके बाद मुझे लगता है कि कुछ बच्चे ऐसे हैं, सबका एम तो नहीं होता IIT की तरफ को यानी कि मूव करना, NEET की तरफ को मूव करना। देखिएगा जिसका जो भी एम है, टारगेट है, जो बच्चा टेंथ के बाद इलेवंथ में आ रहा है तो वो ये ना सोचे कि मतलब हमने बोर्ड के एग्जाम दिए हैं, ठीक है, बोर्ड के बहुत बड़ा एग्जाम दे दिया हमने कि लगता है कि अधिकारी अधिकारी की फीलिंग वगैरह आ रही हो किसी को, तो उसको दिमाग से थोड़ा निकाल देना अभी आप, टेंथ के बाद भी और ट्वेल्थ के बाद भी। किसी को लगे ना कि टेंथ पास आउट करने के बाद या ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद थोड़ी फीलिंग आने लगे कि हम अधिकारी बन गए हैं, उसको थोड़ा निकाल देना अभी थोड़ा कुछ टाइम के लिए, लगभग तीन चार साल के लिए। समझ में आ गई नहीं? तो उसमें करना क्या है, जो बच्चे IIT NEET वाले उनको तो बिल्कुल क्लियर कर दिया हमने। जो बच्चे लग रहा है कि कॉम्पिटेटिव की तरफ को मूव करना चाहते हैं आप, तो भैया अपनी तैयारी को आप कोशिश ये करें कि इलेवंथ से ही आप तैयार को स्टार्ट करते हैं आप, तो आपको जाना किस लाइन में है। क्लियर है? लग रहा है आपको कि सीजीएल की तरफ को मूव करना है, तो फिर कोशिश ये करें कि बीए वगैरह के फिर मतलब कोशिश ये करें कि आर्ट साइड ले लें आप लोग। आर्ट साइड लेने के बाद फिर आराम से फिर बीए में एडमिशन ले लें आराम से। ऐसा नहीं है कि बहुत कुछ रो रोल लुक्का मचा के आप कुछ करें कि मतलब हम सीजीएल की तैयारी करेंगे ये है वो है, मतलब तुम जैसे बहुत बैठे हो भैया, ठीक है। उसके बाद आराम से तैयारी करें, कॉन्सेप्ट बनाएं अपना, तरीका स्ट्रेटेजी बनाएं पढ़ाई की आराम से बड़े तरीके से। दो तीन साल, तीन साल आप लगाएंगे ग्रेजुएशन में, दो साल आपका इलेवन ट्वेल्थ होगा, ओके, पाँच साल की तैयारी होगी। पाँच साल की तैयारी के बाद जैसे भी आप ग्रेजुएशन कर जाते हैं, एक साल बिल्कुल बेहतरीन तरीके से बढ़िया वाली तैयारी करें और सीजीएल में अपना सिलेक्शन लेकर निकल जाएं। अब मैं, अब आप कहेंगे सर सीजीएल सिलेक्शन हो जाएगा, भाई हलवा तो है नहीं है भाई, वो भी कॉम्पिटिशन का दौर है, कॉम्पिटिशन बहुत हैवी चल रहा है।
समझ में आ गई नहीं? और कुछ बच्चे कहते हैं सर हम कॉम्पिटेटिव तैयारी तो करेंगे, पेपर जो आउट वगैरह। बेटा देखिए ये तो बात ऐसी है, तो बात चलती रहती है, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। एक आध दो लोग, दो चार पाँच लोगों को हाथ लगती हैं चीज़ें, और बाकी अफवाह वाली बातें ज़्यादा होती हैं। समझ में आ गई नहीं आ गई? अच्छी बातें जो होती है ना भाई, समझदार वाली बातें ज़्यादा नहीं उड़ती हैं। वो जो गलत चीज़ें होती हैं ना, गलत पॉइंट होते हैं, वो बहुत जल्दी उड़ जाते हैं। समझ में आ गया नहीं आ गया? आपने पूरी साल, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल कितनी तैयारी करी है तो कोई नहीं देखेगा। आप सिलेक्शन ना हो, आपका सिलेक्शन ना हो, समझ में आ गया नहीं? आप छोटी सी एक गलती होगी, सिलेक्शन ना हो, तो दुनिया ये कहेगी हम जानते थे कि बाहर क्या करते थे। समझ में आ गया नहीं आ गया? जिससे बोला भी नहीं जाता ना, हगला हगला के बोलते हैं जो, वो भी आके बुराई करते हैं भाई। ठीक है, तो ये तो ये नहीं है बिल्कुल कि मतलब ये ना कहें कि आप सर पेपर लीक हो रहे हैं, आउट हो रहे हैं, कैंसिल हो रहे हैं। भाई देखो चल रहा है थोड़ा, कोई दिक्कत नहीं है। एक साल में नहीं होगा, दो साल में सिलेक्शन होगा भाई। पेपर सेट एक देखिए, अब मुझे लगता है आप यूपी पुलिस की बात कर रहे थे, यूपी पुलिस का पेपर थोड़ा आउट आउट का सीन चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ती आ रही है ना। समझ में आया नहीं आया? पेपर दोबारा हो गए, ऐसा तो नहीं है कि मतलब फिर होगा आउट होगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई। देखो थोड़ा सा आपका सकता ज़्यादा रहेगी। एक दो लोग, एक दो चार लोगों के पास पेपर वगैरह आता है, उसके बाद उसकी अफवाह ज़्यादा उड़ जाती है फिर बस, और कुछ नहीं है। तैयारी करने वाले हो कहीं से कहीं तक कोई दिक्कतें नहीं है भैया। समझ में आ गया नहीं आ गया? जैसे हम बात करें स्पेशली यूपी पुलिस है तो यूपी पुलिस की तरफ को मूव कर रहे हैं, सीजीएल की तरफ को मूव कर जाओ। एक पेपर आपको हाथ लग गया गलती से, दूसरा पेपर तो रह रहा है ना। ठीक, तैयारी को बरकरार बना कर रखिएगा, अपने आप को पॉजिटिव रखिएगा, मोटिवेट रहिएगा। मोटिवेट बस आपको ये रहना है कि मतलब सेलेक्ट होना है तो होना है। अब नो मत सोचो कि नौकरी नहीं लगेगी हमारी, पेपर आउट हो रहे हैं, नौकरी लगेगी नहीं छीनेंगे यार। नौकरी लगने से मतलब नहीं, नौकरी को छीनना है भाई, मेहनत करना है बढ़िया तरीके से, क्लियर। और बाकी तो जो बच्चे हमारे IIT वाले, NEET वाले, वो उधर मूव कर गए। बाकी जो कॉम्पिटिटिव वाले बच्चे हैं हमारे, वो आराम से अपने थोड़ा सा जो यूपी पुलिस सीजीएल वाले बच्चे थोड़ी बहुत अपने फिजिकल को अच्छा रखते हुए एनसीसी वगैरह में आप लोग चले जाइएगा। जो बच्चे कॉम्पिटिटिव इसमें हमारे तो यूपी पुलिस वाले हैं, सीजीएल वाले बच्चे हैं, थोड़ा सा एनसीसी से आप लोग इतना है कि बॉडी फिट वगैरह रहती है आपकी, ठीक है। मेहनत कीजिएगा बढ़िया तरीके से, कहते हैं जिसको, ओके। जैसे भी टेंथ के बाद जो बच्चे इलेवंथ में आए हैं, मोस्ट वेलकम है उसका, ओके बच्चों, बढ़िया तरीके से पढ़ें आप। बढ़िया का मतलब बढ़िया ही पढ़ना है, ओके। और जैसे आप टेंथ के बाद इलेवंथ में आ रहे हैं बच्चों, तो मैं आपसे एक बात और कह रहा हूँ, बस रिक्वेस्ट है, मान लेना, छोटा भाई मानना है बड़ा भाई मानना, रिक्वेस्ट कर रहे हैं आपसे भाई। यदि टेंथ के बाद आप इलेवंथ में आ गए हैं तो मेरे कहने से बस अपने आप को चार से लास्ट पाँच साल दे दीजिएगा। पाँच साल के अंदर आप सेलेक्ट हो जाएंगे, हंड्रेड वन परसेंट मैं आपसे कह रहा हूँ, तो मान लीजिएगा इस बात को। चार से पाँच साल आपको तैयारी करनी है इलेवंथ में, जैसे भी आप लोग आ गए हैं, बस पाँच साल का दौर बचा हुआ, पाँच साल का टाइम है आपके पास। इसके बाद आपका फ्यूचर या तो बन गया, लाइफ या तो बन गई या बेकार हो गई है।
समझ में आ गया नहीं आ गया? मेहनत कीजिएगा सही बढ़िया तरीके से। और बाकी हम बात करें केमिस्ट्री को लेकर, तो भाई केमिस्ट्री की वीडियोस हम यूट्यूब पर डालते रहते हैं। जिस भी टॉपिक की आपको रिक्वायरमेंट हो उसको आप कमेंट कर दीजिएगा, उस पर वीडियो बनाकर डाल देंगे। हम आपकी सिर्फ इतनी हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। हमने क्या कहा भाई, देखिए हम आपका कोई पेपर नहीं देने जाएंगे, ना ही हम ऐसा है कि आपकी नौकरी लगवा देंगे भाई, ना ही ऐसा है कि हम ट्वेल्थ में आपकी परसेंटेज बहुत हाई करवा देंगे। और यदि हम ट्वेल्थ की कॉपी चेक करने भी जाते हैं तो हमें तो यूँ पता भी नहीं होता हम कॉपी किसकी चेक कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो ये भी रहती है, यदि हम बाय the way किसी को ट्वेल्थ की कॉपी चेक करने, हम बॉडी की बॉडी कॉपी चेक करने के लिए जाते भी हैं भाई, तो हमें खुद ही नहीं पता होता कि हम कॉपी किसकी चेक कर रहे हैं। समझ में आया नहीं आया? बढ़िया से पढ़िएगा, मेहनत से, अच्छी तरह से। ओके ओके बच्चों। और मैंने क्या कहा, जो भी मतलब ये केमिस्ट्री को लेकर यदि बात कर रहा हूँ मैं, किसी बच्चे का कोई भी टॉपिक डाउट कर रहा है तो बेटा फिर करना क्या आप लोगों को, उसकी आप कमेंट में डाल दीजिएगा, उसमें वीडियो बना के वो यानी कि आप लोगों को पढ़ा दिया जाएगा। और बाकी जो बात करते हैं हम डिस्ट्रिक्ट Hapur की तरफ से जो बच्चे आते हैं उसके लिए है कि coaching पे न्यू बैच चलाए हुए हैं, ओके। और बाकी जो coaching है हमारे वो दो जगह हैं Hapur में, उसे आप आराम से आपके पास जो है डिस्क्रिप्शन वगैरह हम डलवा देंगे उसकी लोकेशन वगैरह, उसको आप वहाँ से देख लीजिएगा। और बाकी तो मैं एक, एक ये कहना चाहूँगा कि जो बच्चे NEET IIT वाले बच्चे हैं वो थोड़ा coaching पे कम डिपेंडेबल रहे हैं, वो सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा डिपेंडेबल रहे हैं। समझ में आ गया नहीं आ गया? सबसे बेस्ट एक घंटे जाने का एक ट्यूशन के लिए, एक घंटे जाने का, एक घंटे आने का, एक घंटे पढ़ रहे हो, तीन घंटे हो गए हैं। समझ में आ गया नहीं आ गया? तीन चार घंटे ख़राब हो जाते हैं। नहीं हाँ, ट्यूशन लगा लीजिएगा, बढ़िया है, पढ़िएगा, घर पे ही पढ़िएगा, ठीक है नहीं? ओके बच्चों।